तो हमारे बाहुबली भैया यानी कि prabhas भैया, जो कि एक के बाद एक फ्लॉप मूवी देते जा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी फिल्म के डायरेक्टर, फिल्म के प्रोड्यूसर जो इनको सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ की फीस दे रहे हैं। तो आखिर ऐसा क्या जादू चला रखा है prabhas भैया ने? तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि prabhas ने जो हम लोगों को बाहुबली मूवी दी थी एंड उस फिल्म ने अठारह सौ करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कलेक्ट किया था। एंड उसके बाद हम लोगों को prabhas की काफ़ी सारी मूवीज देखने के लिए मिली, लाइक हम लोगों को साहो देखने के लिए मिली, राधेश्याम देखने के लिए मिली, adipurush देखने के लिए मिली। लेकिन सारी फिल्मों में जो prabhas ने डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ रुपये चार्ज किए थे फिल्मों से, लेकिन उसके बावजूद भी ये सारे की सारी जो फिल्में वो फ्लॉप हो चुकी है। तो देखो यार, इस चीज़ में तो prabhas की कोई गलती है ही नहीं, क्योंकि prabhas को एक अच्छी स्क्रिप्ट मिली नहीं। अगर उनको एक अच्छी स्क्रिप्ट मिलेगी तो वो अच्छी मूवी बना पाएंगे। हम लोगों ने जो adipurush फिल्म देखी थी, जहाँ पर हम लोगों को पता चल रहा था कि इस फिल्म में जो prabhas की कोई भी गलती नहीं है, क्योंकि फिल्म के डायरेक्टर और फिल्म के जो राइटर या वीएफएक्स है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब थे। अभी काफ़ी ज़्यादा ख़राब का मेरा मतलब है कि जो फिल्म के डायरेक्टर या राइटर थे उन्होंने फिल्म को अच्छे तरीके से नहीं बनाया, जिसकी वजह से फिल्म बुरी तरीके से पिट गई। एंड यहाँ पर prabhas की भी एक छोटी सी गलती कि उन्होंने खुद ही अपनी मूवीज़ को हिंदी में डब किया, जिसकी वजह से जो जितनी भी हिंदी ऑडियंस है वो उस फिल्म के साथ कनेक्ट नहीं कर पाई। लगातार कुछ फिल्में फ्लॉप देने के बाद अब prashanth neel के हाथ लग चुके हैं prabhas, एंड prabhas इनकी किस्मत भी चमका देंगे salaar फिल्म से। और मैं आप लोगों को बता दूं कि ये पहला पार्ट नहीं होगा सलार का, सलार के हम लोगों को टोटल दो पार्ट देखने के लिए मिलेंगे। एंड बाहुबली भैया ने जो इज्जत डुबाई है उस इज्जत को वापस लेकर आ सकती है ये फिल्में। बाकी salaar फिल्म बाईस दिसंबर को रिलीज होने वाली है एंड इस फिल्म का ट्रेलर आप लोगों को काफी जल्दी देखने के लिए मिल जाएगा। तो अब आप लोग कमेंट करके मुझे बताओ कि आप लोगों को क्या लगता है कि prabhas की फिल्म salaar काफी ज्यादा सुपरहिट होगी या नहीं होगी।
सो, दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा और अपनी पर्सनल राय भी हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी ऐसे और वीडियोस देखने के लिए आप हमें FACEBOOK पर, INSTAGRAM पर फॉलो कर सकते हो, TWITTER अकाउंट पर फॉलो कर सकते हो। एंड मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।